हेलो फ्रेंड्स दिस इस मी समीरा सिदिकी और आप देख रहे हैं क्रिप्टो फिल्टर्स विद आई यूट्यूब चानल चेक ट्रैप्स दोस्तों अगर आप भी क्रिप्टो करेंसी में निवेश करते हैं तो आपके लिए शॉकिंग नियूज निकल कर सामने आ रहे हैं भारत सरकार क्रिप्टो करेंसी को लेकर सक्त नजर आ रहे हैं भारत में सभी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी को दान करने के लिए सरकार द्वारा पार्लियमेंट में एक बिल पेश करने की खबर के बाद क्रिप्टो मार्केट धाराशाई हो गया है इस कबर के बाद क्रिप्टो मार्केट में बड़ी गिरावट देखने को मिली और ज्यादतर करेंसी 25 से 30 परसेंट तक गिर गई आपको बता दे कि भारत की संसत में शीतकालीन सत्र यानि की विंटर सेशिन 29 नवेंबर से शुरू हो रहा है और ऐसी खबरे हैं कि इसी सत्र में क्रिप्टो करेंसी और रेगुलेशन ओफ ओफीशिल डिजिटल करेंसी बिल 2021 को पेश भी किया जाएगा रिपोर्ट के मताबिक इस बिल में सभी प्राइविट क्रिप्टो करेंसी को बैन करने की बाद कही गई है सरकार का कहना है कि भारतियर रिजर्व बैंक अपनी खुद की डिजिटल करेंसी लॉंच करेगा शीदकालीन सत्र में डिजिटल करेंसी के लिए भी एक फ्रेमवर्क पेश किया जा सकता है और आपको बता दे कि इस समय पर क्रिप्टो करेंसी को लेकर देश में कोई बिल नहीं है और ना ही इस पर बैन लगा हुआ है इन्वेस्टर्स अपने हिसाब से इसमें ट्रेडिंग कर रहे है इससे पहले 18 नवेंबर को सिड्नी डायलोग में अपनी भाशर में प्रधान मंतरी नरेन मोदी ने सभी देशों से ये सुनिश्चित करने का आगरे किया था कि इस क्रिप्टो करेंसी गलत हातों में ना जाए जिससे बड़ा नुकसान हो सकता है भारत में बड़ी संख्या में लोगों ने क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट किया हुआ है एक रिपोर्ट के मताबे क्रिप्टो करेंसी ओनर के मामले में भारत दुनिया में सब से आगे है भारत में लगबक 10 करोर से ज्यादा लोगों ने क्रिप्टो करिंसी में इन्वेस्ट किया हुआ है ऐसे में भारत सरकार का कोई भी फैसला इन निवेशकों के लिए बड़ा होगा इससे पहले चीन ने भी अपने देश में क्रिप्टो करिंसी को बैंक करने का फैसला लिया था जिसके बाद क्रिप्टो करिंसी मार्केट में बड़ी गिरावट देखने को मिली थी क्रिप्टो करेंसी पर भारत सरकार का क्या फैसला होगा और इससे कैसे रेगूलेट किया जाएगा इस बारे में तो हम आपको अपने चानल पर लगतार अपडेट करते रहेंगे तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और अगर अभी भी आपके मन में कुछ सवाल है तो कॉमेंट बॉक्स में आप जाकर पूछ सकते हैं तब तक के लिए मैं समीरा आपसे लेती हुए जासत अलविदा बबाई